नमस्कार, आज की Khas Mulakat में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारी खास मेहमान हैं Dr Tejaswini Ananth Kumar, जो कि मैनेजिंग ट्रस्टी हैं Adamya Chetana. Madam, you are the president and managing trustee Adamya Chetana, जो कि बहुत अच्छा कार्य कर रहा है अलग अलग फील्ड्स में। बच्चों की न्यूट्रिशनल मील्स में भी काम करने लग रहे हैं आप लोग। उसके साथ साथ अभी तो आपने I think green kitchen and no garbage kitchen में बहुत अच्छा काम किया है, वोकेशनल ट्रेनिंग करते हैं। लेकिन इस सब में जाने से पहले हम लोग आपसे ये जानना चाहेंगे कि Adamya Chetana, इसका मतलब क्या है?
नमस्कार। Adamya Chetana है इंडोमिटेबल स्पिरिट, यानी जो शक्ति, जो चेतना है जो हम दबा नहीं सकेंगे। तो ये नाम जब हमने अनंत कुमार जी ने इस नाम को रखा है, इस नाम को दिया कि 96 में मेरे मदर इन लॉ का देहांत हो गया, श्रीमती गिरिजा शास्त्री। तो वो वैसे ही थी, क्योंकि वो एक मिडिल क्लास फैमिली की महिला होते हुए भी उनको 20 साल कैंसर हुआ था, यानी 76 टू 96।
Oh my God.
फिर भी कभी किसी को इसके बारे में उन्होंने बताया भी नहीं था। और खुद घर का काम और बाहर उन्होंने एक स्कूल शुरू किया, गरीब बच्चों को बहुत सारे काम करती थी। तो उनके देहांत के बाद हमने सोचा कि हम पढ़े लिखे हैं, इतना सब हमारा इन्फ्लुएंस है, तो हम क्यों ना कुछ करें।
तो
इस कारण से हमने ट्रस्ट का नाम Adamya Chetana, यानी जो
which celebrates her spirit.
Yes,
बहुत ही खूबसूरत
and celebrates probably every women's spirit.
spirit. Absolutely, absolutely, बहुत बहुत अच्छे से आपने ये समझाया डॉक्टर तेजस्विनी। मैम, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी अन्नपूर्णा की। ये जो एक आपका बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसके अंतर्गत आप लोग मतलब कि भाई गरम न्यूट्रिशियस खाना बच्चों को पहुँचे, और आप इसमें सरकार के साथ मिलकर मिड डे मील्स में काम करते हैं और कई अलग अलग जगह पे काम हो रहा है। मेरे ख्याल से मैम बैंगलोर में करीब 70,000 बच्चे, हुबली में 80,000, जोधपुर राजस्थान में भी करीब 30,000 बच्चों को आप लोग कर। तो मैम किस तरह से ये मैनेज होता है, कहाँ से ये शुरू हुआ कि भाई हम लोग इसको हॉट न्यूट्रिशन मील्स स्कूल में, कहाँ से आई आइडिया और कैसे शुरू किया?
तो 97 से हम विशेषतः गरीब बच्चों के साथ काम करते थे, स्कूल जाके उनको पढ़ाना है, क्योंकि जो गवर्नमेंट स्कूल में, जो लोकल मीडियम के गवर्नमेंट स्कूल में सभी सब्जेक्ट के लिए कई बार टीचर्स नहीं रहते हैं, और घर में भी पेरेंट्स भी सिखाते नहीं हैं।
नहीं रहते जी, सही बात है।
तो हमने सोचा क्यों ना जो एजुकेटेड हाउस वाइफ्स का एक टीम बनाया मैंने, जो खुद मैं भी पहले साइंटिस्ट थी, और जब मेरा मदर इन लॉ का देहांत हो गया तो उसके बाद में मैंने सोचा कि घर का काम, ऑफिस का सब मिलके करना थोड़ा मुश्किल लगने लगा, तो मैंने मेरे वो जॉब छोड़ दी साइंटिस्ट की। तो उसके बाद तो घर में बैठना भी मुझे ये नहीं लगा, तो मैंने ये ट्रस्ट शुरू किया। और उसके जब हमने स्कूल के बच्चों के साथ काम शुरू किया और स्कूल जाने लगे तो बहुत सारे चीज़ें हमने भी सीखे स्कूल में। तो इन बच्चों को घर में भी नहीं कोई पढ़ाते नहीं, ट्यूशन भी नहीं जा सकते, लेकिन एग्ज़ाम तो सेम एग्ज़ाम लिखना है उनको जो बाकी बच्चे भी।
बिल्कुल सही बात है,
तो हमने उनको मैथ्स सिखाने का शुरू किया, इंग्लिश सिखाने का शुरू किया। ऐसे हम जब बच्चों के साथ काम करने लगे तो हमको मालूम हुआ कि बड़ा प्रॉब्लम है दोपहर का भोजन। ये बच्चे घर में तो माँ 6 बजे ही काम पे चली जाती है, फूल बिकने जाती है, फल बिकने जाती है, तो ये बच्चे 10 बजे स्कूल आते हैं तो बहुत सारे बच्चे खाना ही नहीं लेके आते।
बिल्कुल
तो 2 बजे के बाद स्कूल में बच्चे जो बैठते हैं तो कुछ टीचर जो सिखाते हैं उनके कुछ,
बिल्कुल सही बात है। भूखा बच्चा क्या सीखेगा जी।
तो हमने सोचा ठीक है, आटा पाठा प्रोग्राम तो चल रहा था। आटा पाठा यानी आटा तो खेलना है, पाठा सीखना, तो खेलते खेलते सीखो, ये तो हमारा प्रोजेक्ट था ही।
हम्म
लेकिन हमने सोचा कि उसके साथ ऊटा, ऊटा यानी खाना, तो कन्नड़ में ऊटा, सो आटा पाठा के साथ ऊटा भी जुड़ गया।
हम्म ऊटा भी शुरू किया।
2003 में जब अटल बिहारी वाजपेयी ने मिड डे मील का प्रोग्राम जो कर्नाटक में कंपलसरी किया था, पूरा देश में शुरू किया।
हम्म
तो हमने सोचा क्योंकि अकेले करना मुश्किल है, हर दिन खाना देना, फाइनेंस एडजस्ट करना उसके लिए, तो हमने 100-200 बच्चों को करते थे।
बिल्कुल सही बात है जी।
लेकिन जब ये प्रोग्राम शुरू हुआ तो हम उनके साथ जुड़ गए। स्कूल टीचर्स भी कहने लगे कि हमको बनाना और क्वालिटी मेंटेन करना बहुत मुश्किल है, तो आटा पाठा के साथ आप ऊटा शुरू कीजिए। तो ऐसे हमारा 2003 में अन्नपूर्णा का प्रोजेक्ट शुरू हुआ। हमने तो प्लान, बहुत सारा प्लान करके 10,000 बच्चों को, तो बड़ा नंबर है, क्योंकि जब मेरी शादी हो मुझे 5-6 लोगों का खाना भी नहीं बनाना आता, तो मैं सोचने लगी 10,000 बच्चों को कैसे करें।
हाँ बिल्कुल
वन साइड वो लॉजिस्टिक्स जैसे बनाना और इन टाइम भेजना, छोटे छोटे बच्चे, क्वालिटी मेंटेन करना है, और
सही बात है, बिल्कुल। कैसे पहुंचेगा खाना, क्या बनेगा, वो सारा कुछ रॉ मटेरियल सोर्स करना।
या बहुत जल्दी भी शुरू नहीं कर पाएंगे, लेट शुरू करना है और जल्दी इन टाइम पहुंचना है और फाइनेंस मैनेज करना है।
हाँ बिल्कुल।
ये सब हमने बहुत सारा प्लान करके जो पूरे, मैं अकेली नहीं हूँ, हमारे बाकी ट्रस्टीज हो,
लेकिन अगर आज आप 2 लाख बच्चों को हम लोग गर्म और पौष्टिक भोजन खिला रहे हैं तो मेरे ख्याल से ये लॉजिस्टिक्स और आपकी मेहनत सफल रही है।
वो तो प्लानिंग तो एक तो हम जो हर काम का बारीकी से प्लानिंग करना है उसको पूरा लिस्ट करके और फीडबैक,
हम्म। तो वो इंजीनियरिंग वाली आपकी एजुकेशन काम आई।
या बिल्कुल वो भी मैंने तो एविएशन में काम किया, तो रिलायबिलिटी फैक्टर, तो हम हर बार कहते थे कि रिलायबिलिटी फैक्टर तो 0.0001 होना, सो यहाँ तो it has to be infinity, यानी It has to be 100% defect free.
हम्म।
तो जो छोटे बच्चों को जो खाना जाता है, और एक तो एक बार उनको अच्छा खाना, दोपहर का एक अच्छा खाना देना, it's our responsibility.
100%।
तो 10,000 से हमने शुरू किया तो 6 महीने में ही 20,000 हो गया। बाद में बेंगलुरु में 70,000, 2005 में हमने हुबली शुरू की, क्योंकि वही हमारे मदर इन लॉ गिरजा शास्त्री का उनका कार्यक्षेत्र था। तो हुबली के बाद गुलबर्गा और राजस्थान का जोधपुर। तो पिछले 9 साल से हम 2 लाख बच्चों को खाना दे रहे हैं।
और अभी आपने इसी चीज़ में एक बहुत ही इनफैक्ट मैं तो कहती हूँ ये आवाज़ शायद पेरिस तक जानी चाहिए थी क्लाइमेट चेंज अपने समिट के अंदर, कि आपने ज़ीरो गार्बेज किचन, आपके ये जो किचन्स हैं जहाँ पे इतने बच्चों का खाना बनता है, ये ज़ीरो गार्बेज, और उसके साथ साथ I think fossil fuel free है।
और या
I mean this is huge. कैसे, क्या किया और कहाँ से ये सोच आई?
तो हम जब ये खाना 2003 में हम खाना शुरू किया, और बेंगलोर में ये 300 स्कूल है, हज़ारों बच्चों है, तो साल में एक बार हम सब बच्चों के लिए कुछ कार्यक्रम करना शुरू किया, उनके लिए कंपटीशन रखने लगे।
हम्म
तो हम भी पढ़ते हैं, बच्चे भी पढ़ते हैं एनवायरनमेंट साइंस के बारे में, हमने भी कुछ कॉम्पिटिशन्स रखे थे, बच्चों ने ऐसे लिखा था।
हम्म हम्म।
तो हम भी सोचने लगे कि ये हम एनवायरनमेंट के बारे में भी एक बार हमने थीम रखा था उसका। तो हम खुद क्या कर रहे हैं, सब पढ़ते हैं, सब थ्योरी मालूम है, लेकिन हम बच्चों को क्या है, सिखाने से ज़्यादा करके दिखाने में, दिखाना ही राइट मॉडल है। तो हमने सोचा कुछ तो करके दिखाए जो उनको सीखे, मैं भी ये देख के कर सकूँगा। तो इसके लिए हमने सोचने लगे कि हर दिन हम 50 सिलेंडर्स यूज़ करते थे LPG के खाना बनाने में।
हाँ, नेचुरली मैम, इतने बच्चों का खाना बना
70,000 बच्चों को खाना बनाना है तो 50 सिलेंडर चाहिए।
तो यूज होएगा ही, बिल्कुल।
तो मैंने सोचना क्या अल्टरनेट है, क्योंकि एक इतना बड़ा फॉसिल फ्यूल हम कम कर सकेंगे क्या।
हम्म
तो immediately we started getting alternatives.
हम्म
तो हमने ब्रिकेट्स यानी वो ऑर्गेनिक वेस्ट से बनता है, तो जैसे हमारे किचन से वेस्ट नहीं जाता है, और उसके साथ साथ में हमें 1.5 टन, हर दिन 1.5 टन गार्बेज यूज होता है, यानी जो ऑर्गेनिक वेस्ट से ही जो ब्रिकेट्स बनते हैं उससे हम खाना बनाते हैं।
हम्म वही आपकी कुकिंग में यूज हो जाते हैं।
और
So actually you have completed this circle.
<laughs> या maybe and not only that, छोटे छोटे चीज़ों के बारे में, जो चावल होते हैं, तो यहाँ तो बेंगलोर में चावल और दाल सांबार, 4 दिन चावल और सांबार और ये सब चावल के ही आइटम्स है।
Beautiful. हम्म हम्म बिल्कुल सही है।
तो हर दिन हम अराउंड 7 टन, 7000 kg चावल यूज़ करते हैं। तो उसको धोने के लिए भी मुझे 10,000 लीटर पानी चाहिए। तो
देखिए, मैं थोड़ा सा और जानना चाहूँगी गार्बेज फ्री किचन के बारे में, क्योंकि क्या हम लोग, आपको लगता है कि इसको हम एक छोटे कहीं हिस्से में अपने अपने घरों में भी लेकर आ सकते हैं? लेकिन मैडम एक छोटे से ब्रेक के बाद, हम ब्रेक के बाद अभी वापस आते हैं। मुझे पता है आप लोग हमारे साथ ही रहेंगे।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। आइए जानते हैं Dr Tejaswini से कि क्या हम अपने घर की रसोई का जो इतना सारा कूड़ा निकलता है मैम, और कई बार तो सच्ची में लगता है कि चलो भाई अब जैसे भाई जो सब्जियों के छिलके वगैरह हैं वो तो आप कहीं चलो गाय के लिए भी रख दो, या कोई आप घर में डॉग्स जानवर वगैरह हैं, जानवर हैं तो उसका सूप बना दो, लेकिन मैम कितना सारा गार्बेज है जो हम लोग सच्ची में फेंकते हैं। क्या कहीं छोटे एक लिमिट में अपने घर में यूज हो सकता है ये कंसेप्ट?
जरूर। तो जब बेंगलुरु में गार्बेज का प्रॉब्लम हुआ तो मैं और अनंत कुमार जी ने कहा कि जो भी काम करना है तो बदलाव हमारे से ही शुरू होना है।
सही।
तो पहले मेरे घर का किचन जीरो गार्बेज कर दिया और साथ साथ में Adamya Chetana की किचन भी, स्पेशली खरीदने में, यूज़ करने में और डिस्पोज, तीनों स्टेप्स में हमको देखना पड़ता है। स्पेशली जब Adamya Chetana में शुरू किया तो हमने ये सोच शुरू हुई, तो पहले हमने लिस्ट किया कि क्या क्या जाता है डस्टबिन में। तो इनफैक्ट हम 70,000 बच्चों को खाना देते थे, around it was around 300 to 400 kg।
बिल्कुल।
वैसे तो ज़्यादा नहीं है, जो हमारे घर में तो 1-2-3 किलो चला जाता है, तो 300 kg कमी है। फिर भी वो 300 kg क्या है, तो हमने लिस्ट करने लगे तो उसमें ज़्यादातर जैसे सब्जियों का ये है, ऑल ऑर्गेनिक, क्योंकि किचन में कोई हज़ारडस मटेरियल आता ही नहीं, क्यों लाते हैं हम किचन में, क्यों लाते हैं?
बिल्कुल आता ही नहीं है, सही बात है।
तो फेंकने वाली चीज़ किचन में आती ही नहीं, तो क्यों फेंके। तो पहला काम ये किया कि हमने डस्टबिन निकाल दी। तो मेरे घर के किचन में ही डस्टबिन नहीं और Adamya Chetana के किचन में डस्टबिन नहीं, तो डस्टबिन निकालने का ये कहाँ रखूँ, तो हाँ ये इस काम में आ सकता है। तो छिलके हमने दो एक उससे हमने गोबर बनाना शुरू किया और गाय के लिए देना शुरू कर दिया। तो इतना 3,300 स्कूल को खाना दे रहे तो एक गौशाला को भेज दो, तो वो छिलके का काम हो गया।
पूरा भोजन, सही बात है, बिल्कुल।
जो नीचे भी गिरता है चावल जो कि बनाने में थोड़ा बहुत तो गिर जाता है, वो सब उठा के वो एक 100 किलो तक था, वो उसको हमने पिगरी देना शुरू किया, बायोगैस डाल दिया, तो बायोगैस से भी हमको फ्यूल भी मिल गया और खाना भी वेस्ट भी यूज हो गया।
वेस्ट भी यूज हो गया, बिल्कुल।
ऐसे एक एक लिस्ट करके प्लास्टिक सब इकट्ठा करके हफ्ते में एक बार हमने उसको रिसाइकल के लिए भेज रहे, तो हो गया। और क्या है किचन में,
सिर्फ सोच की बात है, एक चीज समझ में आ रही कि एक बार ठान लीजिए कि ये करना है तो राहें भी निकलती जाएंगी।
हाँ बस इसमें बस करेक्ट। और इतने तक कि ये तो सॉलिड वेस्ट हो गया। अभी चावल धोने का पानी वो 10,000 लीटर पहले तो ऐसे ड्रेन में चला जाता, तो अभी हमने एक टैंकर में डाल के हर दिन लालबाग जो सबसे बड़ा पार्क है हमारे किचन से 2-3 किलोमीटर दूर में है, हर दिन एक टैंकर पानी अभी पेड़ के लिए जाता है वहाँ for watering the plants.
Doctor साहब, मैं एक चीज़ और आपसे पूछना चाहूँगी, जैसे ये जो आपका एक आरोग्य चेतना है, मेडिक्लेम वाला है, इससे भी आप काफ़ी बच्चों को बेनिफिट करती हैं, तो इनके जो टेस्ट वगैरह होते हैं वो स्कूल्स में ही होते हैं, और अगर किसी बच्चे को कोई बीमारी वगैरह निकलती है, पेरेंट्स नहीं उस चीज़ का खर्चा उठा सकते हैं, तो क्या करते हैं फिर?
हमारे एक वॉलंटियर्स नेटवर्क है जो बेंगलोर में हो या जोधपुर में हो, बहुत सारे डॉक्टर्स आजकल वो कुछ करना चाहते हैं लेकिन उनके लिए कुछ प्लेटफॉर्म नहीं है। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम इसके लिए प्लेटफॉर्म बने, क्योंकि हर दिन तो हमारा खाना जाता है 300 स्कूलों में। तो एक तो हमने एक बड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया, वो हेल्थ इंश्योरेंस फॉर चिल्ड्रन, यानी 10,000 बच्चों को ये संख्या लेके हमने बार्गेन की इंश्योरेंस कंपनी के साथ।
I think 25 rupees per annum है, बहुत ही।
25 रुपीज़ में इंश्योरेंस का ये हो गया, तो हेल्थ इंश्योरेंस कैशलेस फैसिलिटी 25 रुपीज़ में शुरू कर दिया। और उसके बाद में जो भी यानी लायंस क्लब वाले आई टेस्ट करना चाहते थे तो उनके लिए हमने हमारे वॉलंटियर्स उनके साथ जुड़ गए। तो हमने एक साल में 30,000 बच्चों का आई टेस्ट भी करवाया और बहुत कम दाम में, डिस्काउंटेड प्राइस में, यानी 100 रुपये में, 50 रुपीज़ में उनको स्पेक्स दिलवाई बच्चों को।
ओ,
ऐसे कुछ तो कुछ बेसिकली और एक वॉलंटियर
और देखिए हम सोचें कि जो बच्चा एक अंडर प्रिविलेज फैमिली से आता है, उसको ब्लैक बोर्ड नहीं दिख रहा है या कॉपी नहीं दिख रही, तो वो अपने ना तो पेरेंट्स को बोल के बता पाता है, और हम लोग ये सोचते रहते हैं कि बच्चा तो पढ़ाई में कमज़ोर है, जबकि एक बिल्कुल छोटी सी एलिमेंट है जो कि अगर शायद माँ बाप पढ़े लिखे हों तो और भी जल्दी पकड़ में आ जाए।
करेक्ट इन टाइम मिलने से और खाना शुरू होने के बाद, पहले हम टेस्ट करवाते थे 2003 से पहले हम देखते थे कि एनीमिया ज़्यादा थी, स्किन प्रॉब्लम था क्योंकि न्यूट्रिशन की कमी थी। प्रेयर में सुबह बहुत सारे स्पेशली लड़कियां हर दिन एक फेंट हो जाते थे, लेकिन अभी हम हर साल करते रहते तो there is an tremendous improvement.
हाँ, फेंट हो जाती है।
तो मिड डे मील जो दोपहर, क्योंकि उसमें दाल रहता है, सब्जी है, चावल सब्जी दाल और ऑयल कंटेंट भी है जो उनको घर में नहीं मिलता है, तो इससे भी हेल्थ में बहुत सारा इम्प्रूवमेंट हो गया है।
हाँ,
तो अभी दूध भी 2 साल से दूध भी शुरू किया है, तो खीर देते हैं हफ्ते में एक बार, गेहूं का खीर जाता है, तो बच्चे वेट करते हैं, पहले दिन से फुल अटेंडेंस रहता है स्कूलों में।
ओके, बिल्कुल इस चीज़ का फ़र्क पड़ता है जी, बिल्कुल। और वही वाली बात है कि बच्चे की सेहत अच्छी रहेगी तो स्कूल कम मिस करेगा, स्कूल आता रहेगा तो पढ़ेगा, और ऐसे ही धीरे धीरे करके जी हमारे देश का भविष्य सुधरता जाएगा।
जरूर।
अब आपने वोकेशनल ट्रेनिंग भी कुछ शुरू करी है मैम, क्या करें उसमें?
वैसे तो मेरा ट्रस्ट शुरू हुआ वोकेशनल ट्रेनिंग से ही, टेलरिंग क्लास, कंप्यूटर क्लास, बीच में मिड डे मील का बड़े तरीके मिड डे मील भी चल रहा था, साथ साथ में हम कंप्यूटर ट्रेनिंग कर रहे थे।
ओके, अच्छा अच्छा, हाँ,
लेकिन रिसेंटली हमने रोटी मेकिंग का यानी संसद आदर्श ग्राम योजना में अनंत कुमार जी ने एक ग्राम लिया है, तो बेंगलोर के पास है रागीहल्ली। तो वहाँ हम सोच रहे थे कि महिलाओं के लिए वहाँ ही उनको काम मिलना है, उनको भी सिटी आना है, कोई कहीं गारमेंट फैक्ट्री में काम करने से कुछ तनख्वाह तो मिल जाता है, लेकिन घर की फैमिली पूरी उन्हें बच्चों को कौन देखेगा, खाना कौन बनाएगा।
हाँ। और जी दूसरी बात वही है कि वहाँ से हम लोगों को हमारे ग्रामीण क्षेत्र को भी डेवलप करना है, माइग्रेशन तो सॉल्यूशन नहीं है ना,
लेकिन ग्रामीण में महिलाओं को कहाँ नौकरी कहाँ मिलती है, सिटी में ही नहीं मिलती है।
ना कहाँ मिलते। बिल्कुल सही बात है।
तो हमने उनके लिए, और उनको समय भी कम मिलता है, घर का काम करो बाकी सब चीज़ करके, तो हमने उनको कहा कि 3 घंटा रिजर्व करो, 2 घंटा या 3 घंटे में उनको एक रोटी बनाने का सेंटर किया है, और घर में नहीं बनाती है लेकिन वो सेंटर आके जो हर दिन एक महिला 200 तक रोटी बना के वो सब मिलके 5000 तक रोटी बन जाती है। 20 महिलाएं 5000 रोटी बनाते हैं और क्लीनलीनेस और हाइजीन भी मेंटेन हो जाता है।
नहीं तो मतलब रोटियां बना के क्या ताजी कहाँ पे जाती हैं?
बिल्कुल ताजी वो बेंगलोर, अभी बेंगलोर में इतने पेइंग गेस्ट पीजी सेंटर्स हो गए, कॉलेज कैंटीन्स हैं, तो वहाँ क्योंकि आजकल सबको रोटी है, साउथ में भी रोटी इतनी पॉपुलर हो गई, तो
ओ हाँ बिल्कुल जी, मैं तो मानती हूँ कि नॉर्थ साउथ का डिवाइड धीरे धीरे करके खत्म हो गया है। हम लोग भी नॉर्थ में खूब सारा चावल खाने लग गए ना। <laughs> तो मतलब अच्छा, तो वहां से ये एक तरह से मार्केटिंग के हिसाब से ये रोटियां यहाँ के सेल होती हैं, तो उनको इनकम भी मिल रही है इस चीज की।
हाँ, यहाँ से और फिक्स उनको बहुत इनकम मिल रही है और पूरा 8 घंटे काम करने की जरूरत नहीं। It's more like a self employment. वो एक 200 रोटी करने से उनको 200 रुपये मिल जाएगा, बाकी भी सब मिलके वो कोऑपरेटिव जैसे कर दिया है। और एक 50 महिलाओं को गाय का एक किया है इंतजाम, मैंने इंटरेस्ट फ्री लोन दिया है उनको। तो 50 घर में वो महिलाएं 2 घंटा का काम है, गाय देखना सुबह दोपहर, वो दोनों कर रही है, अभी रोटी भी करने आती है, गाय भी देख लेती है। 8000 तक उनका इनकम हो गया, यानी 4 घंटा काम कर से उनके घर खुद कहीं कुछ बस लेने की जरूरत नहीं, कोई कहा बाहर जाने की जरूरत नहीं, तो ये हो सकता है।
बहुत ही बढ़िया। वैसे तो देखा जाए तो डॉक्टर तेजस्विनी यही सारे काम बहुत हैं जो आप हैंडल कर रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ चिन्नरा चेतना आप एक मैगजीन भी निकालते हैं जो कि कई हजार स्कूलों में जाती है बच्चों के लिए। मैगजीन में क्या होता है और इसका आइडिया आपके पास कहाँ से आया, रिस्पॉन्स कहाँ से मिलता है, कौन लिखता है उसमें, ये बहुत सारे प्रश्न हैं और इनके जवाब मैं आपसे छोटे से ब्रेक के बाद ज़रूर लूँगी। आप लोग हमारे साथ रहिएगा, खास बातचीत जारी रहेगा। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। आइए जानते हैं डॉक्टर तेजस्विनी से कि चिन्नरा चेतना मैम थोड़ा संक्षिप्त में बताइए क्या है और इस मैगजीन में क्या आता है बच्चों के लिए।
चिन्नरा चेतना मैगजीन तो पूरे स्कूल के लिए एक मैगजीन है, क्योंकि ये बच्चे तो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे कि हर एक के लिए खरीदने के लिए।
अच्छा, मैं स्कूल लाइब्रेरी में या वहाँ रखी जाती है?
नहीं, ये तो वॉल मैगजीन है, तो वॉल में पेस्ट हो जाता है एक मैगजीन महीने में एक ही।
ओके ओके, स्कूल के डिस्प्ले बोर्ड पे, परफेक्ट।
और जो आजकल तो बच्चों को कंस्ट्रक्टिव न्यूज़ मिलता नहीं, और ये बच्चे जहाँ हम खाना देते हैं इनको इंटरनेट का एक्सेस भी नहीं है, तो उनको जो न्यूज़ चल रहा है, जो उनको मालूम होना है, यानी स्पेशली पॉजिटिव न्यूज़, धनात्मक न्यूज़ कह सकते हैं, उसको हम बड़े बड़े छोटे छोटे न्यूज़, 2-2 लाइन के 3 लाइन के न्यूज़ जैसे आपके हेडलाइंस, तो प्रिंट करके, यस, और पिक्चर भी आ जाते हैं उसके साथ।
ओके, अरे वाह, तो बच्चे कम से कम जनरली अवेयर रहे और जीके उनका स्ट्रांग रहे।
बहुत सुंदर नाइसली डिजाइंड मैगजीन है।
अरे वाह,
महीने में एक बार वॉल पे, तो ज़्यादा समय नहीं लेता है और खर्चा भी कम है।
बिल्कुल।
तो एक स्कूल के लिए एक मैगजीन जाता है और it's very useful.
As a scientist आप नेशनल एरोनॉटिकल एजेंसी में काम कर चुकी हैं, कभी कहीं मिस करती हैं वो challenge as a scientist? I mean light combat aircraft में आपने काम किया हुआ है।
वो तो नहीं, वो एक टाइप का काम है, लेकिन इसमें और उसमें ज़्यादा मुझे फ़र्क नहीं लगता है, क्योंकि ये भी इक्वली चैलेंजिंग है। नया नया इसमें इम्प्लीमेंट करने के लिए स्कोप भी है, लेकिन वो एक अलग टाइप का है, that is more restricted to four walls and a monitor. यहाँ मुझे बहुत सारा सीखने में मिला। मेरे कलीग्स जो है वो मेरे साथ में मुझे कहते हैं कि तुमने बहुत सारा, बहुत सारा सीखा है, बहुत सारा इम्प्लीमेंट भी किया हमने। <laughs> कई बार क्या होता है, इंडिविजुअल साइंटिस्ट सब इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, लेकिन मुझे जो इंजीनियरिंग या साइंस का एप्लीकेशन मिल गया, इंजीनियरिंग मिल गया,
बिल्कुल। और जो मेरे ख्याल से एक आप डायरेक्टली आप देखती हैं कि आप किस तरह लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बना पा रही हैं अपने एफर्ट्स की वजह से, एक डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है खास करके बच्चों पे, जो कि हमारे देश का और संपूर्ण विश्व का भविष्य है, आगे चल के ये फ्यूचर है। Day to day what motivates you ma'am? What is it? These children, religion, your family, Anand Kumar साहब, आपके बच्चे, what?
Actually सब कुछ सब मिलके, एंड स्पेशली the volunteers और बच्चे, हर एक को, इवन बच्चों को आजकल आप क्या बड़ा हो क्या बनना चाहते हैं, तो मैंने बहुत सारे ऐसे दिखे कि मैं भी ऐसा मिड डे मील प्रोग्राम करना चाहता हूँ, यानी मदद करना चाहता हूँ। ये जो हम करके दिखाने से जो मोटिवेशन उनमें है, वॉलंटियर्स है, इतने समय देते हैं हमारे साथ में, they are all motivators. अभी आनंद कुमार जी मदद नहीं, क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि उनसे मैं कई बार मैं ही ज़्यादा बिजी हो जाती हूँ, तो कई बार जब घर आते हैं तो मैं नहीं रहती हूँ, फिर भी उन्होंने पूरा सपोर्ट किया है, मेरे बच्चों ने भी सपोर्ट किया है और वो सपोर्ट मिलता है।
बिल्कुल जी,
मैं भी अभी आजकल साइंस इसके साथ भी जुड़ी हूँ, क्योंकि बच्चों को भी हमारे देश के, क्योंकि specially we have done wonderful in space, aviation, इन दोनों इसमें हमारे देश का बहुत योगदान है।
बिल्कुल है जी।
बहुत बार हम हमारे बच्चों को मालूम नहीं, बच्चों के बड़ों को भी मालूम नहीं, हम सोचते हैं सब कुछ इम्पोर्टेड है, लेकिन all our space projects are all first of its kind. तो हमने साल में एक बार जो कंट्रीब्यूशन है हमारा देश का, India's contribution to space and aviation, उसका एक बड़ा एग्जीबिशन रखना शुरू किया।
बिल्कुल।
अभी दिसंबर 31 और जनवरी 30 तक है, तो उसमें ऑल DRDOs खुद आते हैं, क्योंकि वो भी मोटिवेट हो जाएंगे, वो बच्चों को देख के वो भी खुश हो जाएंगे।
बहुत सुंदर। बताएंगे, बिल्कुल सही बात है। इतना ही कह सकती हूँ डॉक्टर तेजस्विनी कि I think एक बहुत सही बैलेंस आप बना पाए हैं एक महिला होने का, एक साइंटिस्ट होने का और उसके साथ एक सोशल एक्टिविस्ट होने का। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए। नमस्कार।
तो ये था Khas Mulakat Dr Tejaswini जी के साथ। हम जल्दी आपके बीच दोबारा होंगे, तब तक जय हिंद।